हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Anil Arora, department of botany, Dungar college Bikaner से। आज हम इस वीडियो में GREEN HOUSE EFFECT की बात करेंगे। हम हरित गृह प्रभाव का अध्ययन करेंगे। अगर हम इसकी परिभाषा देखें कि GREEN HOUSE EFFECT या हरित गृह प्रभाव होता क्या है, तो green house effect is the process by which radiation from the sun are absorbed by the greenhouse gases and not reflected back into the space. This insulate the surface of the earth and prevents it from freezing. वास्तव में हम हरित गृह प्रभाव किसको कहते हैं कि हमारे जो एटमॉस्फेयर है, हमारा जो वायुमंडल है, उसमें कुछ गैसेस पाई जाती हैं। ये जो गैसेस होती हैं, ये, अ, जो रेडिएशन है वो उसको, अ, एब्जॉर्ब कर लेती हैं और वापस स्पेस के अंदर, अ, जाने नहीं देती है। तो जब ये इसको एब्जॉर्ब करती हैं तो अर्थ का तापमान जो है वो निश्चित बना रहता है, अर्थ का तापमान, अ, ज़्यादा नहीं हो पाता और ये अर्थ को फ्रीज होने से बचा लेती हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि जो, अ, GREEN HOUSE EFFECT वास्तव में, अ, क्या है कि GREEN HOUSE EFFECT वो है जो सूर्य से आने वाले प्रकाश में जब वो प्रकाश की किरणें अर्थ पर टकराती हैं तो किरणें तो वापस चले जाती हैं, उनसे जो रेडिएशन होता है वो किसके द्वारा एब्जॉर्ब हो जाता है, ग्रीन हाउस गैसेस के द्वारा एब्जॉर्ब हो जाता है, जिससे अर्थ का तापमान निश्चित बना रहता है। तो ये ग्रीन हाउस आखिर क्या है? अगर हम वैसे इन जनरल बात करते हैं तो जो ग्रीन हाउसेज होते हैं वो पादपों के लिए बनाए जाते हैं। ये कांच के बने हुए, अ, घर होते हैं जिनमें इनके, अ, जो छत होती है, रूफ जो होती है इनकी, उसके ऊपर ग्रीन ग्लास, अ, लगा होता है। और ये एक्चुअल के अंदर क्या होता है कि जो पादप जब ठंड बहुत अधिक पड़ती है तो प्लांट्स को इन ग्रीन हाउसेस के अंदर हम शिफ्ट कर देते हैं, वहाँ पर स्थानांतरित कर देते हैं। जब सन रेज आती हैं तो उस ग्रीन हाउस के अंदर उपस्थित जो, अ, अ, वायुमंडलीय जो गैसें होती हैं उस ग्रीन हाउस के अंदर, वो उसकी हीट को, उसकी रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेती हैं और ग्रीन हाउस के अंदर के तापमान को, अ, पादपों के लिए अनुकूलित बना देती हैं, जो वो तापमान पादपों की ग्रोथ के लिए, पादपों की वृद्धि के लिए आवश्यक होता है। However, due to the increased level of greenhouse gases, the temperature of the earth has increased considerably. The, uh, I, the, this has led to several drastic effects. Greenhouse effect जो है वो हमारे लिए आवश्यक तो है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्यवश क्या हुआ है कि ग्रीन हाउस गैसेस हमारे वायुमंडल में निरंतर बढ़ रही हैं, जिसके परिणाम स्वरूप अर्थ का तापमान जो है, अ, वो भी बढ़ रहा है। और इसके साथ-साथ हम कुछ अन्य प्रभावों को भी देख सकते हैं जो मनुष्य के लिए हानिकारक होते हैं।
अब अगर हम ग्रीन हाउस गैसेस की बात करते हैं तो ग्रीन हाउस गैसेस हम किन्हें कहते हैं? जो GREEN HOUSE EFFECT को बनाती हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि वायुमंडल में उपस्थित वो गैसेस जो इंफ्रारेड रेडिएशन को अवशोषित करती हैं, वापस स्पेस में नहीं जाने देती और पृथ्वी के तापमान को बनाए रखती हैं। कार्बन डाइऑक्साइड है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हैं, वाटर वेपर्स है, मीथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है और ओजोन है। ये सब मिलकर के ग्रीन हाउस गैसेस कहलाती हैं। हम अगर सपोज करें कि ग्रीन हाउस गैसेस हमारे वायुमंडल में नहीं होती तो हमारी अर्थ का जो सरफेस टेम्परेचर था वो माइनस अट्ठारह डिग्री सेंटीग्रेड या जीरो डिग्री फ़ारेनहाइट होता। तो उसमें ये गैसेस हमारे पृथ्वी का जो अनुकूल तापमान है 15 डिग्री सेंटीग्रेड या 59 डिग्री फ़ारेनहाइट उसको बनाए रखने में सहयोग करती हैं या उसको बनाए रखती हैं। अब इन गैसों का निरंतर बढ़ना, उसका क्या मतलब है कि मनुष्य ने अपनी तरक्की के लिए बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ खड़ी कर ली हैं, वो ऑटोमोबाइल्स जनरेट कर लिए हैं, ऐसे व्हीकल हैं जो हानिकारक गैसें छोड़ते हैं, जो डीजल या पेट्रोल के चलने से उनके एग्जॉस्ट पाइप्स हम देखते हैं कि हानिकारक गैसेस जो हैं वो निकलती हैं। हमने जंगल काट दिए हैं जिनके परिणाम स्वरूप धीरे-धीरे जो है वो अर्थ के अंदर ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं वो बढ़ रही हैं। तो ग्रीन हाउस गैसेस जब बढ़ती हैं तो ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ने से क्या होगा कि जितनी ज़्यादा गैसेस होंगी, जितनी ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेस होंगी, उतना ज़्यादा वो रेडिएशन को एब्जॉर्ब करेंगी और जितना ज़्यादा रेडिएशन को वो एब्जॉर्ब करेंगी उतना हमारे अर्थ सरफेस को वो बढ़ाती जाएंगी। तो कहने का अर्थ ये है कि अर्थ के जो तापमान बढ़ता है ये बहुत ही हानिकारक प्रभाव को उत्पन्न करता है, जिसे हम आज ग्लोबल वार्मिंग के नाम से जानते हैं। हम इसे हमारे नेक्स्ट वीडियो में लेंगे। Causes of green house effect. Actual के अंदर ये GREEN HOUSE EFFECT कैसे, हम कहते हैं कि बढ़ कैसे रहा है, क्या कारण हो सकता है कि हम कहते हैं कि GREEN HOUSE EFFECT हमारे वायुमंडल के अंदर इसका प्रभाव जो है वो निरंतर बढ़ता जा रहा है। बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल्स, जब हम जीवाश्म के, जीवाश्म से बने हुए पदार्थों को जब हम जलाते हैं, जैसे कोयला है, लकड़ी है, जब इन, हम, हम इनका उपयोग करते हैं, इनको जलाते हैं और ये हानिकारक गैसें विशेषतः कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है यह वातावरण के अंदर इसकी जो निश्चित जो इसका अनुपात है वो बिगड़ रहा है और धीरे-धीरे कार्बन डाइऑक्साइड के वातावरण में बढ़ने से पृथ्वी का तापमान जो है वो भी बढ़ता जा रहा है।
हम, हमारी जो पॉपुलेशन है, जनसंख्या है, वो निरंतर बढ़ रही है और गाँव में आज भी कई ऐसे लोग हैं जो लकड़ी को जलाते हैं अपना भोजन पकाने के लिए या अन्य कारणों, पानी इत्यादि घरों में गर्म करने के लिए वो फॉसिल फ्यूल का उपयोग करते हैं, कोयले का उपयोग करते हैं, लकड़ी का उपयोग करते हैं, जिससे निरंतर हानिकारक गैसें जो हैं वो हमारे वायुमंडल में शामिल होती जा रही हैं। इसके अलावा हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी जो है वो उसको बनाने के लिए भी हम फॉसिल फ्यूल्स का उपयोग करते हैं। हमारे जितने भी व्हीकल्स चलते हैं सड़कों के ऊपर, उनमें डीजल या पेट्रोल का उपयोग होता है, ये भी फॉसिल फ्यूल्स होते हैं। इनके जलने से, इनके प्रभाव से, इनके जलने के प्रभाव से हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर निरंतर ग्रीन हाउस गैसेज जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। डिफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन का अर्थ है कि हम निरंतर जंगलों को काट रहे हैं, कहीं शहर बसाने के लिए, कहीं हम खेती करने के लिए, कहीं पर हम ये देखते हैं कि इंडस्ट्रीज़ को लगाने के लिए हम निरंतर जंगलों को काट रहे हैं। और जब हम जंगल काट देते हैं तो वहाँ उपस्थित सारे पेड़, सारे पादप जो हैं वो नष्ट हो जाते हैं। और पादप का काम क्या होता है कि वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड को लेना और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में उसका उपयोग करना। इसके परिणाम स्वरूप ऑक्सीजन भी जनरेट होती है। लेकिन जब हम जंगल काट देते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करने वाले ये ट्रीज़ या पेड़ या जो पादप हैं ये चूँकि कम हैं तो हम ये देखते हैं कि बढ़ी हुई कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करने वाला कोई नहीं है, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण के अंदर अपनी मात्रा को निरंतर बढ़ा रही है। फार्मिंग, फार्मिंग का यहाँ हमारा ये मतलब है कि हम नाइट्रस जो फर्टिलाइजर्स होते हैं वो हम यूज़ करते हैं और नाइट्रस फर्टिलाइजर्स जो होते हैं इनसे नाइट्रस ऑक्साइड जो है वो उत्पन्न होता है या प्रयुक्त होता है, जो एक तरह से ग्रीन हाउस गैस ही है। और यह जितना ज़्यादा हम इसका उपयोग करते हैं वो नाइट्रस ऑक्साइड उसकी मात्रा वायुमंडल में उतनी अधिक ही बढ़ती जाती है। Industrial waste and landfills, industries हैं, फैक्ट्रीज़ हैं, इनकी चिमनियों से निरंतर हानिकारक गैसेस जो हैं, मीथेन हो गई है जैसे, या हम कह सकते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हो गए हैं वो, या कार्बन डाइऑक्साइड है वो निकलती रहती है। परिणाम स्वरूप वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसेस की मात्रा निरंतर बढ़ती जा रही है। और जो लैंडफिल्स होते हैं वो भी जो कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन को जो ग्रीन हाउस गैसेज है उनको निरंतर उत्पन्न करते रहते हैं। हम लैंडफिल्स का मतलब जहाँ पर हम सड़ने गड़ने वाले के लिए चीज़ों को डाल देते हैं, वहाँ पर भी कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन का गैसेज जो हैं वो निरंतर उत्पन्न होती रहते हैं, जिनसे इनकी मात्रा वायुमंडल में बढ़ रही है।
अब इन ग्रीन हाउस जो इफ़ेक्ट की हम बात करते हैं, वास्तव में इसका क्या प्रभाव पड़ रहा है हमारी पृथ्वी पर, मनुष्य पर या हमारे इकोसिस्टम पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है। The main effects of increase green house gases are, इनका क्या प्रभाव है। सबसे पहले ग्लोबल वार्मिंग की बात करेंगे कि जैसा हम जानते हैं कि हमारी जो पृथ्वी का तापमान है वो 15 डिग्री सेंटीग्रेड तक ऐसा तापमान है जो यहाँ पर रहने वाले सभी जीवों के लिए, चाहे वो पादप हों चाहे वो जंतु हों, उनके लिए अनुकूल होता है। और ये तापमान निश्चित मात्रा में उपस्थित ग्रीन हाउस गैसेस के कारण से बना रहता है। लेकिन जो हमने अभी पीछे जिन कारणों का वर्णन किया है उनके कारण से गैसेस जो हैं, जो ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं, उनकी मात्रा निरंतर बढ़ रही है। तो परिणाम स्वरूप जितनी इनकी ज़्यादा मात्रा होगी उतना ज़्यादा जो रेडिएशन है, जो सूर्य से आने वाला इंफ्रारेड रेडिएशन है, उसको ये एब्जॉर्ब करेंगी और जितना ज़्यादा उसको एब्जॉर्ब करेंगी उतना ज़्यादा तापमान जो है वो बढ़ता चला जाएगा। डिप्लीशन ऑफ ओजोन लेयर, जो ओजोन लेयर है स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर क्या है कि एक ओजोन की लेयर, ओ थ्री, ओजोन की एक लेयर उपस्थित होती है। ओजोन जो है ये सूर्य से आने वाली हानिकारक जो अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं उनको एब्जॉर्ब कर लेती है। लेकिन आ, हमारी जो ग्रीन हाउस गैसेस जैसे जैसे इनकी मात्रा बढ़ती जा रही है वैसे वैसे विशेषतः क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स जो होते हैं वो ओजोन की लेयर को भी धीरे धीरे नष्ट कर रहे हैं, जिसके परिणाम स्वरूप अल्ट्रावायलेट किरणें जो हैं वो सूर्य से सीधा पृथ्वी पर आने लग गई है और ये भी पृथ्वी के तापमान को निरंतर जो है वो बढ़ा रही हैं। ओजोन जो है वो विशेषतः ओजोन की मैं बात करूंगा यहाँ पर, ओजोन दो तरह से काम करती है। अगर ये स्ट्रेटोस्फीयर में उपस्थित है तो ये अल्ट्रावायलेट रेज को, अल्ट्रावायलेट किरणों को रोकती है। लेकिन यही ओजोन अगर हम इसे पृथ्वी के जो हमारा लैंड सरफेस है, पृथ्वी की सतह है, अगर उसके नज़दीक हम देखते हैं तो ये एक ग्रीन हाउस गैस की तरह से कार्य करती है, अर्थात ये पृथ्वी के तापमान को बढ़ाने में सहयोग करती है। तो ओजोन जो है वो दोनों तरह से यानी लाभदायक रूप में भी हमारे लिए उपस्थित है और हानिकारक रूप से भी हमारे लिए उपस्थित होती है। हालांकि ऐसा माना जाता है कि जो ओजोन है उसका ग्रीन हाउस गैसेस के रूप में उतना प्रभाव नहीं होता जितना बाकी गैसेस का होता है। Smog and air pollution. Smog हम किसको कहते हैं? जब स्मोक और फोग, फोग का अर्थ हम धुंध से ले सकते हैं, जब सर्दियाँ होती हैं तो हम ये देखते हैं कि सुबह सुबह या दिन ढलने के पश्चात जो आर्द्रता होती है एटमॉस्फेयर के अंदर वो इकट्ठी होकर के स्मोक का निर्माण कर देती है। और जब इसमें इंडस्ट्रीज से निकलने वाला धुआं या व्हीकल के एग्जॉस्ट से पाइप से निकलने वाला जो गैसेज होती हैं उनसे जब ये मिल जाता है तब हम इसे स्मोक का नाम दे देते हैं। और ये जो इस स्मोक के अंदर भी ग्रीन हाउस गैसेज जो हैं वो उपस्थित होती हैं। विशेषतः नाइट्रोजन और सल्फ़र के जो ऑक्साइड्स होते हैं या कार्बन डाइऑक्साइड या कार्बन मोनोऑक्साइड इत्यादि जो होती हैं वो इसके अंदर उपस्थित होती हैं। और ये जो गैसेज हैं ये इसके अलावा स्मोक बनाने में जंगलों में लगने वाली आग भी जो है वो स्मोक के निर्माण के अंदर सहायता करती है या स्मोक का निर्माण करती है। और कभी-कभी ये जो गैसेज इत्यादि हैं ये स्वयं भी आप आपस में केमिकल रिएक्शन करके स्मोक का निर्माण कर लेती हैं। और स्मोक का हानिकारक प्रभाव मनुष्य की सेहत पर पड़ता है, मनुष्य की हेल्थ पर पड़ता है, उससे फेफड़ों का संक्रमण हो जाता है, हार्ट की डिजीज़ जो हैं वो हो सकती हैं, सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है, अस्थमा इत्यादि बीमारियां जो हैं वो मनुष्य के अंदर देखी जा सकती हैं। एसिडिफिकेशन ऑफ वाटर बॉडीज़, जब हम ये देखते हैं कि ग्रीन हाउस गैसेस वायुमंडल में निरंतर बढ़ रही हैं तो वो आ, हमारी जो वाटर बॉडीज़ हैं, फ्रेश वाटर बॉडीज़ हैं, चाहे समुद्र इत्यादि हैं, उन सब का एसिडिफिकेशन करना शुरू कर देती हैं। जब ये गैसेस वर्षा के जल के साथ हमारी वाटर बॉडीज़ जो अर्थ सरफेस के ऊपर उपस्थित हैं उनमें गिरती हैं तो इनकी मात्रा फ्रेश वाटर के अंदर जितनी होनी चाहिए उससे वो बढ़ती जाती है। विशेषतः कार्बन डाइऑक्साइड इत्यादि जो है या नाइट्रोजन और जो नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड्स होते हैं वो ऐसी वाटर बॉडीज़ के अंदर उसको एसिडिफिकेशन करने में सहयोग करते हैं या वाटर बॉडीज़ का एसिडिफिकेशन करते हैं। रेन वाटर जो अर्थ के सरफेस से बह करके समुद्रों में, नदियों नालों में पहुंचता है, वो भी वो भी अर्थ से ग्रीन हाउसेस गैसेस को इकट्ठा करके वो इन फ्रेश वाटर बॉडीज़ का एसिडिफिकेशन कर देता है। अब हम बात करेंगे run away green house effect की। ये एक एक नया जो है वो फिनोमेना है। This phenomena occurs when the planet absorb more radiation than it can radiate back. क्या होता है कि जब हम अर्थ के सतह को देखते हैं, सरफेस के ऊपर हम देखते हैं, तो यहाँ पर जब सूर्य की किरणें गिरती हैं तो कुछ रेडिएशन जो हमारी लैंड है उसके द्वारा भी अवशोषित होता है, लेकिन अधिकांश रेडिएशन वापस पहुँचा दिया जाता है। लेकिन अब ऐसा देखा गया है कि अर्थ का जो सरफेस है, जो लैंड पार्ट है, वो अधिक मात्रा में रेडिएशन को एब्जॉर्ब करने लग गया है, जिसके परिणाम स्वरूप प्लेनेट का जो तापमान है वो भी धीरे-धीरे बढ़ने लग गया है। Scientist believe that the phenomenon took place on the surface of the Venus billions of years ago. जो शुक्र ग्रह है, जो वीनस प्लेनेट है, उसके ऊपर यह वर्षों से, बिलियंस ऑफ ईयर्स से यह प्रभाव वहाँ पर उपस्थित था। ये होता एक्चुअल में अगर हम देखें तो ये होता कैसे है, ये run away green house effect arises when the temperature of planet rises to a level of the boiling point of water. ये वास्तव के अंदर हम ये कहते हैं कि green house, run away green house effect हम किसे कहेंगे, जब अर्थ का तापमान पानी के उबलने के जो तापमान होता है उससे भी बढ़ जाता है, तो हम इसे run away green house effect कहते हैं। और जो अगर ये ऐसा हुआ कभी भविष्य के अंदर अगर ऐसा होता है तो समुद्रों का सारा पानी जो है वो उबलना शुरू हो जाएगा, वो स्टीम में परिवर्तित हो जाएगा, भाप में बदल जाएगा। परिणाम स्वरूप ये स्टीम या भाप ये भी अर्थ के तापमान को बढ़ाने के अंदर हेल्प करती है, क्योंकि हमने देखा है कि ग्रीन हाउस गैसेस में वाटर वेपर जो होते हैं वो भी शामिल होते हैं, उनको भी ग्रीन हाउस गैसेस के रूप में माना जाता है। तो जब ये सारी चीज़ें एक साथ इकट्ठी हो जाती हैं तो अर्थ का तापमान निरंतर बढ़ना शुरू हो जाता है। और अर्थ का जब ये तापमान बढ़ता है तो अगर ऐसा निरंतर बढ़ता है तो ये धीरे-धीरे हमारे लिए बायोटिक फैक्टर्स के लिए ख़ास तौर पर हम बात करेंगे, यानी पादपों के लिए और एनिमल्स के लिए यहाँ पर रहना मुश्किल हो जाएगा, यहाँ पर ज़्यादा नहीं रह सकता। Uh, there is another scenario giving away to the runaway greenhouse effect. Uh, suppose the temperature rise due to the above causes reaches such a high level that the chemical reactions begin to occur. अगर एक और कारण से भी run away green house effect जो है वो हो सकता है। वो क्या होता है कि जब हम देखते हैं कि निरंतर ग्रीन हाउस गैसेस अर्थ वायुमंडल के अंदर, हमारी पृथ्वी के वायुमंडल के अंदर बढ़ती जा रही हैं, तो जब इनका लेवल बहुत ज़्यादा हो जाता जाएगा तो ये आपस में भी केमिकल रिएक्शन करना शुरू कर देंगी और इनके जो इनका जो केमिकल रिएक्शन होगा, इनकी जो परस्पर रासायनिक क्रियाएं होंगी वो चट्टानों इत्यादि से कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज़ करना शुरू कर देती हैं। और जब कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ होती है तो कार्बन डाइऑक्साइड एक हम प्राइमरी, एक मुख्य ग्रीन हाउस गैस मान सकते हैं, वो ज़्यादा रेडिएशन को एब्जॉर्ब करेगी और अर्थ का जो है वो तापमान निरंतर बढ़ता जाएगा।
This would heat the surface of the planet, which would rather accelerate the transfer of carbon dioxide from the rocks to the atmosphere, giving rise to the runaway greenhouse effect. ऐसा भी माना जाता है कि अर्थ का बढ़ता हुआ तापमान जो है वो भी रॉक्स, चट्टानों इत्यादि से कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज़ करता जा रहा है, तो ये भी धीरे-धीरे पृथ्वी के तापमान को बढ़ा रहा है। तो पहले तो हम GREEN HOUSE EFFECT को मानते थे, हरित गृह प्रभाव को मानते थे, अब हम एक नया खतरे को भी हमारे सामने देख रहे हैं जिसे हम run away GREEN HOUSE EFFECT कहते हैं। अगर हम आसान शब्दों में अगर हम कहें तो GREEN HOUSE EFFECT अर्थ के तापमान को एक दिन इतना बढ़ा देगा कि यहाँ पर जीवन मुश्किल हो जाएगा, पादपों जंतुओं का रहना मुश्किल हो जाएगा, अर्थ का तापमान इतना अधिक बढ़ जाएगा। तो हमें सबको मिलकर अगर अर्थ को बचाना है तो हम ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन उसको कम से कम हम वायुमंडल के अंदर छोड़ें, ऐसे हमें प्रयास करने चाहिए। हमें जंगल काट रहे हैं, प्रकृति, हम प्रकृति को नष्ट कर रहे हैं, तो डिफॉरेस्टेशन के साथ साथ हमें एफॉरेस्टेशन भी करना चाहिए, नए जंगलों को भी उगाना चाहिए। तो इसीलिए आजकल एक एनवायरमेंटल अवेयरनेस चल रही है जिसमें पादपों को या पेड़ों को लगाने के जागरूकता का जो संदेश है वो दिया जा रहा है। Thank you so much.